हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel HotControversy. Bollywood के सुल्तान salmankhan के छोटे भाई Sohail Khan आज अपना जन्मदिन सेलिब्रेट कर रहे हैं। आज सोहेल बावन साल के हो गए हैं। पॉपुलर फिल्मी फैमिली से ताल्लुक रखने वाले सोहेल अपने Bollywood करियर की वजह से कम बल्कि अपनी निजी ज़िंदगी की वजह से ज़्यादा सुर्खियों में रहते हैं। और आज साल 2022 तो सोहेल के लिए बेहद उतार चढ़ाव भरा रहा है। वजह है बीवी सीमा खान से तलाक। जी हाँ दोस्तों, शादी के 24 साल बाद Sohail Khan और seemaschidev तलाक लेकर अलग हो गए हैं। दोनों ने इसी साल अपनी शादी के खत्म होने का ऐलान किया था। जैसे ही सीमा और सोहेल की शादी की टूटने की खबरें मीडिया में आई तो हर कोई हैरान रह गया था। भले ही सीमा और सोहेल की शादी का अंत तलाक पर हुआ हो, लेकिन इनकी लव स्टोरी किसी Bollywood की सुपरहिट मसालेदार फिल्म से कम इंटरेस्टिंग नहीं थी। हिंदू लड़की और मुस्लिम लड़के की मुलाकात, पहली नज़र का प्यार, मम्मी पापा की नाराजगी, परिवार से बगावत और निकाह के लिए मौलवी की किडनैपिंग, सोहेल और सीमा की लव स्टोरी बेहद इंटरेस्टिंग है। आपको बता दें कि फिल्म प्यार किया तो डरना क्या की शूटिंग के दौरान Sohail Khan की मुलाकात पंजाबी फैमिली से आने वाली seemaschidev से हुई थी। दोनों फिल्म के सेट पर मिले और पहली नज़र में इन्हें प्यार हो गया। कुछ टाइम डेट किया और फिर शादी करने का फैसला कर लिया, पर सीमा के परिवार वाले इस रिश्ते के सख्त खिलाफ थे क्योंकि सोहेल एक Bollywood फैमिली से बिलोंग करते थे। इसके बाद सोहेल ने अपनी लव स्टोरी को फिल्म में ट्विस्ट दे डाला और सीमा को घर से भगाकर Aryasamaj मंदिर में शादी कर ली और उसके बाद मस्जिद की तरफ जाते मौलवी को भी किडनैप कर वो घर ले आए। पापा सलीम खान की मौजूदगी में सीमा और सोहेल का निकाह पढ़ा गया। दोनों की शादी काफी अच्छी चल रही थी, पर साल 2020 में करण जौहर की webseries fabulous lives of Bollywood wives में कुछ ऐसा खुलासा हुआ जिसने सभी को चौंका कर रख दिया। इसी webseries में खुलासा हुआ था कि सोहेल और सीमा खान एक साथ नहीं हैं और बिना तलाक लिए ही दोनों लंबे वक्त से अलग-अलग रह रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इनकी शादी में दरार आने की सबसे बड़ी वजह हुमा कुरैशी हैं। आपको बता दें कि कुछ समय पहले हुमा और सोहेल की क्लोजनेस ने खूब सुर्खियां बटोरी थी। विवाद बढ़ने के बाद हुमा ने नज़दीकियों पर सफाई भी दी और सोहेल के साथ अफेयर की खबरों को साफ झुटलाया था। लेकिन आज भी कहा तो यही जाता है कि दोनों के अलग होने की वजह हुमा ही है। आपके इस बारे में क्या राय है हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।